नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका alaukikvanni चैनल में। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले। आज का विषय है किस योनि में जन्म लेगा, ये कैसे तय होता है कि हम कब और कहाँ जन्म लेंगे? क्या हम ये तय कर सकते हैं कि हमें किस गर्भ से पैदा होना है? प्रश्न, जब कोई व्यक्ति पुनर्जन्म लेता है तो क्या वह प्रायः उसी लिंग में वापस जन्म लेता है? सदगुरु, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है। मेरे आसपास ऐसे कई लोग मौजूद हैं जो पिछले जन्म में किसी दूसरे लिंग में थे। कुछ लोगों के साथ तो यह मेरा करीबी अनुभव रहा है। पुनर्जन्म की स्थिति में कोई जरूरी नहीं कि लिंग, यहाँ तक कि प्रजाति भी पिछले जन्म जैसी ही हो। दरअसल ये सारी चीजें आपकी प्रकृति व प्रवृत्ति से तय होती हैं। गौतम बुद्ध के आसपास कुछ ऐसा ही हुआ था। ऐसा कई लोगों के साथ हुआ है, कई योगियों के साथ भी हुआ है। खासतौर पर गौतम बुद्ध के आसपास तो निश्चित तौर पर हुआ है। कई बौद्ध भिक्षु दोबारा स्त्री रूप में पैदा हुए। मेरे आसपास ऐसे कई लोग मौजूद हैं जो पिछले जन्म में किसी दूसरे लिंग में थे। कुछ लोगों के साथ तो यह मेरा करीबी अनुभव रहा है। ये बौद्ध भिक्षु अपने पिछले जन्मों में जब बुद्ध के पास थे तो तादाद में वहाँ महिलाओं की अपेक्षा पुरुष ज्यादा थे। पुरुषों की अधिक तादाद के पीछे मुख्य रूप से सांस्कृतिक वजहें थीं। उन दिनों महिलाएं बिना पुरुष की इजाजत के घर से बाहर नहीं निकलती थीं। जब कोई पुरुष अपनी पत्नी और बच्चों से उब जाता था तो वह घर छोड़कर बाहर निकल सकता था, लेकिन एक महिला अपने बच्चों को तब तक छोड़कर नहीं जा सकती थी जब तक कि उसके बच्चे बड़े ना हो जाएं। जो भिक्षु एक पुरुष रूप में बुद्ध के पास थे, उन्होंने यह महसूस किया कि महिला भिक्षुनियां पुरुष भिक्षुओं की अपेक्षा कहीं बेहतर तरीके से खुद को बुद्ध से जोड़ पा रही थीं। इसकी वजह थी कि महिला के लिए किसी के प्रति भावनात्मक तौर पर गहराई से जुड़ पाना स्वाभाविक सी बात है। जहां पुरुष लंबे समय तक बैठकर कड़ी साधना कर रहे थे, वहीं महिलाएं बुद्ध को निहार रही थीं और उनके चेहरे पर आंसुओं की अविरल धारा बह रही थी। वे बुद्ध के प्रति प्रेम से आकंठ भरी थीं और बुद्ध भी उनकी ओर सौम्यता से निहार रहे थे।
इससे पुरुषों को ईर्ष्या भी होती थी। मान लीजिए आपकी चाहत लगातार कुछ न कुछ खाने की है और आप खाने के दौरान ही मर जाते हैं, तो अगले जन्म में हो सकता है कि आप किसी के घर पालतू सुअर बनकर जन्मे, जो हर वक्त खाता रहता हो। साथ ही उनके भीतर कहीं न कहीं महिलाओं की तरह बुद्ध से जुड़ने की लालसा भी थी। अपनी उसी लालसा के चलते बहुत से बौद्ध भिक्षु अगले जन्म में स्त्री रूप में पैदा हुए। कुछ समय बाद उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि वे कौन थे और वे कैसे इस जन्म में महिला बन गए। उन्हें गहरा धक्का लगा, हमने इतनी साधना की, लेकिन गौतम बुद्ध ने हमारा त्याग कर दिया। उन्होंने हमें दोबारा भिक्षु क्यों नहीं बनाया? हम यहाँ पति, बच्चों और परिवार के इस झमेले में फंसे हुए हैं। ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि उन्हें महिलाओं से ईर्ष्या होती थी। आपकी प्रवृत्ति तय करती है अगला जन्म। आपकी चाहत व प्रवृत्ति के आधार पर कुदरत आपको एक अनुकूल शरीर देती है। मान लीजिए आपकी चाहत लगातार कुछ न कुछ खाने की है और आप खाने के दौरान ही मर जाते हैं, तो अगले जन्म में हो सकता है कि आप किसी के घर पालतू सुअर बनकर जन्मे, जो हर वक्त खाता रहता हो। लोगों को लगेगा कि सुअर के रूप में जन्म लेना अपने आप में एक सजा है। हालांकि यह कोई सजा नहीं है। कुदरत सजा या पुरस्कार के तौर पर चीज़ों को नहीं देखती। वह आपकी प्रवृत्तियों को देखते हुए उन्हें पूरा करने की दिशा में काम करती है। वह देखती है कि उन प्रवृत्तियों को पूरा करने में किस तरह का शरीर मददगार साबित हो सकता है, वही शरीर आप पाते हैं। जो बौद्ध भिक्षु स्त्री रूप में वापस लौटे, यह उनकी कोई सजा नहीं थी, बल्कि यह उनकी प्रवृत्ति और चाहत का नतीजा था। चाहत उन चीज़ों को पाने की जो तब महिलाएं को हासिल थीं। जब वे बुद्ध से प्रेम करने व उनसे भावनात्मक रूप से जुड़ने की महिलाओं जैसी क्षमता पाने की कामना करते थे, तो अनजाने में उनके भीतर स्त्री होने की आकांक्षा पैदा हो रही थी। जब वे बुद्ध से प्रेम करने व उनसे भावनात्मक रूप से जुड़ने की महिलाओं जैसी क्षमता पाने की कामना करते थे, तो अनजाने में उनके भीतर स्त्री होने की आकांक्षा पैदा हो रही थी। जब वे बुद्ध से प्रेम करने व उनसे भावनात्मक रूप से जुड़ने की महिलाओं जैसी क्षमता पाने की कामना करते थे, तो अनजाने में उनके भीतर स्त्री होने की आकांक्षा पैदा हो रही थी। तो आपको कौन सा लिंग या रूप मिलता है, ये सब आपकी चाहत पर निर्भर करता है।
इसलिए बेहतर होगा कि अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करें, अपने भीतर सभी सीमाओं से परे जाने की चाहत पैदा करें, क्योंकि यही वह तरीका है जिसमें कुदरत ये तय नहीं कर पाएगी कि वो आपके साथ क्या करे। दरअसल, जब कुदरत को पता नहीं होता कि आपके साथ क्या किया जाए तो यह आपके लिए सबसे अच्छी स्थिति होती है, क्योंकि तब आप बिना किसी खास कोशिशों के अपना काम आराम से कर सकते हैं। लेकिन जब कुदरत को पता होता है कि आपके साथ क्या करना है तो वह आपको इस खांचे या उस खांचे में रख देती है, मसलन स्त्री शरीर या पुरुष शरीर में, सुअर के रूप में या कॉकरोच के रूप में या किसी और रूप में। ये शरीर भी अपने आप में एक खांचा है, है कि नहीं? अगर आप अपने भीतर इसकी उसकी चाहत पैदा करने से बचे रहते हैं, अपनी दृष्टि शून्य पर टिकाए रखते हैं और उसी में तल्लीन रहते हैं तो कुदरत समझ ही नहीं पाती कि आपके साथ क्या किया जाए। तब वो आपको इधर या उधर नहीं धकेल सकती और न ही आपके ऊपर अपना कोई फैसला थोप सकती है। अगर कुदरत आपके बारे में फैसला नहीं ले सकती तो फिर कौन फैसला लेगा? जाहिर सी बात है, तब आपका फैसला चलेगा। संपादक की टिप्पणी, क्या माँ के गर्भ धारण करते ही उसमें पल रहा भ्रूण जीवित हो जाता है? या फिर कुछ समय बाद प्रवेश करता है भ्रूण में जीवन? कैसे चुनता है कोई प्राणी अपने लिए गर्भ? आइए जानते हैं इस प्रश्न और उत्तर की श्रृंखला से जिसमें जीवन के सृजन के बारे में चर्चा हो रही है। समाप्त। इस तथ्य से हमें ये शिक्षा मिलती है कि मृत्यु के बाद हम किस योनि में जन्म लेंगे।